हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार से फिर हमारे YouTube channel S K online centre में। आज हम बात करेंगे ECR यानी East Central Railway Railway Recruitment Cell, जिसके अंतर्गत आप इस फॉर्म को कैसे ऑनलाइन आवेदन करेंगे, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसका यह होम साइट है, कैंडिडेट मेन पोर्टल आप देख पा रहे हैं। स्टेप वन में आप नए कैंडिडेट हैं तो रजिस्ट्रेशन करेंगे, अगर आप पुराने कैंडिडेट हैं एक बार रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं। स्टेप टू में candidate registration number, password और कैप्चर कोड फिल करके यहाँ से लॉगिन कर सकता है। तो चलिए, हम नए कैंडिडेट हैं, नए यूजर हैं, इसलिए हम जो कि इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, न्यू रजिस्ट्रेशन पे। हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने स्टेप वन कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का फॉर्म खुल जाएगा। इसके बाद please select the state your belong, आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम यहाँ से चूज कर सकते हैं। जैसे मैं उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूँ तो उत्तर प्रदेश यहाँ से चूज करेंगे। कैंडिडेट का पूरा नाम यहाँ से फिल करेंगे, डिवीजन यहाँ से देंगे, जैसे दानापुर हो गया, ठीक है, यहाँ पर दीनदयाल उपाध्याय हो गया, सोनपुर हो गया, समस्तीपुर हो गया, जो भी आपका जो कि यूनिट या डिवीजन दिया हो इसको यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे दीनदयाल उपाध्याय यहाँ से चूज करता हूँ, इसको चूज कर लेंगे। कम्युनिटी यहाँ से देंगे, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, एससी, जो भी आपका कैटेगरी हो यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद रिलीजन यहाँ से देंगे, जो भी आपका रिलीजन हो, जैन, हिंदू, मुस्लिम, पारसी, जो भी आपका रहा हो यहाँ से दे सकते हैं। इसका पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो अगर है तो यस करिए वरना नो करिए। एक सर्विसमैन है तो यस करिए वरना नो करिए। डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे कैंडिडेट का, मोबाइल नंबर फिल करेंगे, ठीक है। इसके बाद ईमेल आईडी फिल करेंगे। इसके बाद रजिस्ट्रेशन नाउ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन नाउ पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर जो कि आईडी और पासवर्ड सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं success, please note your login detail, इस पर क्लिक करके इसको जो कि लॉगिन कर लेंगे या इसका प्रिंट आउट निकाल लेंगे। आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपके सामने आ चुका है। इसके बाद रीडायरेक्ट टू लॉगिन पर क्लिक करेंगे। हम इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप कैंडिडेट मेन पोर्टल पर चले आएंगे। आने के बाद स्टेप वन हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब मेरा जो कि स्टेप टू वाला जो कि बचा हुआ है कैंडिडेट लॉगिन का, इस पर जो है कि कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और कैप्चर कोड फिल करके लॉगिन करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको लॉगिन कर लेते हैं। जैसे ही हम लॉगिन करेंगे हमारा step two complete your registration form का ओपन हो जाएगा, आप देख पा रहे हैं। इसके बाद जो कि यहाँ पर लिखा हुआ मार्क विथ जो स्टार कलर का दिया हुआ ये मैंडेटरी आपको फिल करना पड़ेगा। इसके बाद पर्सनल इंफॉर्मेशन आप सबसे पहले फिल करेंगे, तो जेंडर यहाँ से चूज करेंगे, मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर जो भी आपका रहा यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद अपने पिता का नाम यहाँ से फिल करेंगे, आधार नंबर आपको यहाँ से फिल करना पड़ेगा, नेशनलिटी देंगे, इंडियन है या अदर है, जो भी आपका रहा यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन मार्क आपको एक देना पड़ेगा, फिर आइडेंटिफिकेशन मार्क टू यहाँ से देना पड़ेगा, ठीक ठीक है, यानी दो आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क देना पड़ेगा।
इसके बाद आगे बढ़ेंगे फिल द एड्रेस, ठीक है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और जो कि करस्पॉन्डिंग एड्रेस अगर आपका सेम है तो इसको यहाँ से टिक कर सकते हैं, और अलग अलग है तो अलग अलग इसको फिल करेंगे, ठीक है। तो परमानेंट एड्रेस में जो भी आपका एड्रेस हो यहाँ से फिल करिएगा। स्टेट यहाँ से चूज करेंगे, किस स्टेट से इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट का नाम फिल करेंगे। इसके बाद पिन कोड आप उस एरिया के यहाँ से फिल करेंगे, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो हाई स्कूल का डिटेल यहाँ से देंगे, किस सन में पास किया है, बोर्ड या यूनिवर्सिटी आपका क्या था, मार्क यहाँ से फिल करेंगे, सीजीपीए था या मार्क था तो मार्क है तो मार्क चूज करिए, सीजीपीए है तो सीजीपीए चूज करिए, ठीक है। टोटल मार्क कितना था, ऑब्टेन्ड मार्क कितना है, परसेंटेज कितना है, ठीक है। इसके बाद मार्कशीट नंबर आपको यहाँ से फिल करना पड़ेगा। इसके बाद जो है कि पीडीएफ आपको यहाँ से अपलोड करना पड़ेगा, जो कि 50 से 100 के बी का आपका होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो टेक्निकल क्वालिफिकेशन डिटेल आपको देना पड़ेगा, यानी आईटीआई का डिटेल आपको देना पड़ेगा। तो यहाँ पर डिवीजन सेलेक्ट रहेगा। आईटीआई आपका ट्रेड क्या है, फीटर, वेल्डर, इलेक्ट्रीशियन, एमएमटी, ठीक है, टर्नर, जो भी आपका जो कि ट्रेड रहा है यहाँ से चूज कर सकते हैं। पासिंग ईयर देंगे, किस सन में आप जो कि पास किया है आईटीआई को, टोटल मार्क कितना है, ऑब्टेन्ड मार्क कितना है, परसेंटेज कितना है, आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो किस इंस्टीट्यूट से आपने पास किया है, ठीक है। नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट नंबर आपको यहाँ से फिल करना पड़ेगा। सर्टिफिकेट इशू को जारी किया है एनसीवीटी या एससीवीटी। आईटीआई के दो ऐसे संस्थाएं हैं जो इस सर्टिफिकेट को जारी करती हैं, इनमें से आपका कौन सा सर्टिफिकेट जारी किया गया उसको यहाँ से चूज करेंगे। इसके बाद सर्टिफिकेट को आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना पड़ेगा, जो कि आपको 100 के से कम का होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो अपलोड सर्टिफिकेट यहाँ से आप करेंगे, ठीक है। यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे जो आपको ओबीसी का होगा, वो भी आपको 50 से 100 के बी का होना चाहिए। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो अपलोड फोटो यहाँ से करेंगे, यहाँ से पासपोर्ट साइज का फोटो आप अपलोड कर लेंगे, जो भी आपका पासपोर्ट साइज का फोटो हो, जो कि 20 से 70 के बी के बीच में होना चाहिए। इसके बाद यहाँ से सिग्नेचर अपलोड करेंगे जो 10 से 30 के बी का हो, ठीक है। इसके बाद बाएं हाथ का अंगूठा यहाँ से अपलोड करेंगे जो आपका जो कि 10 से 30 के बी का हो, ठीक है। तो ये पूरी डिटेल को यहाँ से फिल कर लेंगे एक एक करके। फिल करने के बाद डिक्लेरेशन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद अपडेट नाउ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे ही आप अपडेट नाउ पर क्लिक करेंगे, आपका नाम, आपका ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर और आपका कितना पेमेंट लग रहा है, ये सब कुछ यहाँ पर दिखा देगा। इसके बाद पे नाउ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे एक दो सेकंड का समय लगेगा, उसके बाद जो कि पेमेंट का ऑप्शन आपके सामने खुल जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं UPI, net banking, debit card, credit card, जिस भी माध्यम से आप पेमेंट करना चाहते हैं पेमेंट कर लीजिएगा। तो चलिए इसको यूपीआई के माध्यम से मैं पेमेंट करना चाहता हूं तो पेमेंट कर लेते हैं। जैसे ही आप इसको पेमेंट कर लेंगे, पेमेंट करने के बाद चाहे तो आप वहीं से कंट्रोल पी करके फाइनल प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, और वरना बाद में निकालना चाहते हैं तो कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड या कैप्चर कोड या जो कि इसको ऐड करके लॉगिन करेंगे। इसके बाद फ्यूचर रेफरेंस के लिए, फ्यूचर यूज के लिए इसका जो फाइनल प्रिंट आउट निकाल कर रख सकते हैं। तो आपने देखा किस तरह से हमने जो कि east central railway railway recruitment cell के लिए ऑनलाइन आवेदन किया, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको प्रोवाइड की। तो आशा है ये वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा, तो लाइक करिए, कमेंट करिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद दोस्तों।